कभी सोचा है आपने कि क्यों हीरे को मुकुट में धारण किया जाता है क्यों इसे आभुशन बना कर गले से लगाते हैं क्यों इसे मार्ग में फेक नहीं देते हैं क्योंकि अंतत है है तो ये भी एक पत्थर ही क्या केबल इसलिए कि ये देखने में सुंदर है सुंदर तो पूलों की पत्थियां भी होती है तो फिर इन्हें क्यों माद में बिखेरा जाता है पैरों तले रौंदा जाता है कारण है कठोरता यदि हीरे को पाउं तले रौंदने का प्रयास भी किया तो पाउं की बहुत द और दशा कर देगा के फिर घभी पाउं रखने के लिए धरा नहीं मिलेगी इसलिए हीरे को मान से सर पर रखा जाता है प्रतिभाश आलिवयक्ति भी हीरे की भांती होता है यदि सम्मान दोगे तो यश पहलाएगा और यदि अपमान किया तो खायल कर देगा इसलिए प्रतिभाशाली व्यक्ति का कभी अपमान नहीं करना चाहिए नीतिया मेरी नीति आपकी